आज हम बात करने वाले हैं मौक्टेल ड्रोप के बारे में कि क्या इसकी यूज हैं क्या डोज है एंड क्या साइड इफेक्ट हैं सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहरी बार आएं तो प्लीज चैनल को बात करते हैं तो अगर हम जो मौक्टेल है यह इसका ब्राण ने में और अगर हम कंपनी की बात करें तो यह कैपलर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और एम आर्मर्प की बात करें हम इसकी तो यह आपको 143 पर के आसबास का मार्किट में आपको मिल जाएगा योकि 30 ml की OTC सी होती है और अब हम बात करते हैं इसकी ये जो rotale drop है ये otc brand है और ये आपको generally आप किसी भी store पर जाकर आप इसको ले सकते हैं विना doctor की salah की अब हम बात करते हैं इसके composition के बारे में या या निसके अंदर salt क्या क्या पाया जाते हैं तो यह मल्टी विटामिन्स ड्रोप होती है, मल्टी मिनरल होते हैं इसके अंदर, L-Lycin होते है, कॉलिन होते हैं and DHAB प्रेजेंट होता है अब हम बात करते हैं इसके यूजिस के बारे में कि इसका यूजिस हम किन-किन समझ्याओ में करते हैं तो एक तो यह न्यूबॉर्ण बेबी से लेके 6 या 8 मैने तक के बच्चों को ही ड्रोप दी जाती है, अगर उससे कोई उपर है तो उसको सिरफ या टैबलेट की फोम में अब हम देंगे और हम बात करते हैं यूजिस के बारे में कि इसका यूजिस हम किन-किन सिचुएशन में करते हैं एक तो इसका यूजिस हम इमिनिटी बूश्टर में करते हैं अगर बच्चे को बार-बार बुखार आ रहा है तो उन समझ्याओ में भी करते हैं या ऐसा होता है कि बच्चे के सरी में विटामिन की कमी होती है तो उन सब समझ्चाओं को दूर करने में भी हम इसका करते हैं या विटामिन से हैं जैसे विटामिन A, विटामिन D, विटामिन B बने इन सब की कमी है तो हम इसको हम यूज करते हैं या बच्चा सोता सोता रहता है या थकाने या या बच्चे के चोट लग गई है उसको घाव भरने में भी काम में आती है और ये जो है सरीर में विरदी यानि गिरोथ में भी इसका यूज हम करते हैं या और सरीर को हैल्थी रखने में भी इसका यूज किया जाता है अब हम ब इसकी डोज हमें कितनी कितनी लेनी चाहिए तो इसकी चनरली डॉक्टर दद्दस बुन सुभेशाम या 0.5 एमिल सुभेशाम लिखता है पर एक बार आप जब भी इसको दे तो एक बार आपने डॉक्टर से कंसल्ट कर ले एंड उसके बाद ही यह ले और आप यह लेक्ट इस वीडियो थैंक यह वर वचिंग इस वीडियो